हेलो जी, आज हम बनाएंगे नए अनोखे अंदाज में साबुत आलू की सब्ज़ी, यानी कि dum aaloo, एकदम शाही स्पेशल वाले आलू बहुत ही टेस्टी बनते हैं। और साथ ही बनाएंगे लच्छा परांठा। दोनों को बहुत ही आसान मेथड से बनाएंगे, फटाफट बनकर तैयार होंगे और टेस्टी इतने कि आप खाते ही रह जाएंगे। मैंने यहाँ लिए हैं चार पाँच मीडियम साइज़ के आलू। बड़े आलू मत लीजिए, अगर आपके पास बड़े हैं तो हाफ़ कर लीजिए। आप हाफ़ बॉयल्ड आलू भी ले सकते हैं। और साथ ही दो टमाटर लिए हैं। मैंने आलू को नाइफ़ की हेल्प से प्रिक कर लिया है। जब इसे ग्रेवी में पकाएंगे तो ये अच्छे से ऑब्जॉर्ब कर लेंगे ग्रेवी को। अब ऑयल गर्म होना रखेंगे। ऑयल गर्म होने पर आलू फ्राई करेंगे और साथ ही दो टमाटर लिए हैं, इस तरह से काट कर वो भी साथ ही डाल देंगे और दो हरी मिर्च भी डाल देंगे। गोल्डन कलर आने पर फ्राई करेंगे। दो मिनट ढक्कन लगा देंगे और ये ध्यान रखें कि ढक्कन जो लगाएं वो अच्छे से कवर होना चाहिए, स्टीम नहीं निकलनी चाहिए। एक दो बार उल्ट पुलट कर देंगे, ये सारी तरफ से गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे। लो फ्लेम पर ही इन्हें पकाएंगे। जो टमाटर डाले थे वो भी सॉफ्ट हो गए हैं, छिलका अलग कर देंगे। आप छिलका नहीं निकालना चाहो तो ऐसे भी बना सकते हो। चेक करेंगे आलू पक गए हैं कि नहीं, और इस तरह से नाइफ़ या फोर्क की हेल्प से चेक करेंगे। अब आलू और टमाटर को थोड़ा सा साइड में कर देंगे और बीच में थोड़ी सी जगह बना लेंगे। जीरा डालेंगे, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट वो भी इसमें ऐड कर देंगे और मिक्स करेंगे। और साथ ही मीडियम साइज़ का चॉप किया हुआ प्याज डाल देंगे, फिर से मिक्स करेंगे। ये सब्ज़ी झटपट बन जाती है और खुशबू इतनी आ रही है कि पूरा किचन खुशबू से महक रहा है। अब टमाटर को इस तरह से फोक या स्पून की हेल्प से मैश कर लेंगे। मसाले डालेंगे, एक चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, कश्मीरी लाल मिर्च, गरम मसाला, धनिया पाउडर और साथ ही कसूरी मेथी क्रश करके डाल देंगे। मिक्स करेंगे। सब्जी को क्रीमी और रिच बनाने के लिए दो चम्मच दही और थोड़ा सा पानी डालकर ढक देंगे। जो पानी डाला है उसमें पूरा फ्लेवर आ जाए। शाही आलू में देंगे थोड़ा सा दम ताकि ये अच्छे से पक जाए और दो चम्मच ही मलाई को ऐड कर देंगे और लास्ट में हम धनिया पत्ती से गार्निश करेंगे। बहुत ही टेस्टी शाही dum aaloo बनकर रेडी है। एक बार इस तरह से बना लोगे तो बार बार बनाना चाहोगे। बहुत ही जल्दी इजी मेथड से बिल्कुल परफेक्ट टेक्सचर और फ्लेवर। तो देखा आपने कितना आसान है dum aaloo बनाना। dum aaloo के साथ लच्छा परांठा बनाने का कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया है। तो चलिए बना लेते हैं लच्छा परांठा। सबसे पहले बनाने के लिए आटे की लोई ले ली है, इसको इस तरह से बेल लिया, फिर घी लगाया है, ऊपर से सूखा आटा डस्ट कर देंगे। इस तरीके से कट करके रोल कर ले लेंगे। ये लच्छा परांठा बनाने का सबसे आसान तरीका है। इस परांठे को हम दो तरीके से सेकेंगे, एक वो भी जो हेल्थ कॉन्शियस है, दूसरा जो घी खाना पसंद करते हैं।
इस तरह से गोल करके पेड़ा बना लेंगे और हल्के हाथों से बेल लेंगे। पहले तवा गरम करना है और परांठे को दोनों तरफ से ऐसे ड्राई सेक लेंगे। उसके बाद डायरेक्ट गैस पर सेक लेंगे। ऐसा करने से क्या होगा कि दोनों तरफ घी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप चाहे तो बिना घी के भी खा सकते हैं या फिर घी लगाकर भी खा सकते हैं। और जो नॉर्मली लच्छा परांठा बनता है उसमें क्या होता है कि पहले दोनों तरफ से ड्राई सेकेंगे, फिर अच्छे से घी लगाकर सेकेंगे, दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे और दो चम्मच के करीब घी लग ही जाता है। देखिए बहुत ही टेस्टी लेयर वाला लच्छा परांठा बनकर तैयार है। dum aaloo के साथ एंजॉय करें। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। इसे सेव कर लेना और फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching my video.